इस बार 16 अगस्त को तीन बड़े योग आ रहे हैं एक साथ, जो हमें पुण्यों से भर देंगे और हमारे भाग्य की रेखाओं को बदल देंगे, यानी दुर्भाग्य को बदलकर सौभाग्य में बदल सकते हैं। Putrda ekadashi, varad lakshmi vrat और विष्णुपदि संक्रांति, ये तीन बड़े योग एक ही दिन यानी 16 अगस्त को हैं। तो आइए जानते हैं इन योगों के बारे में सब कुछ कि हमें करना क्या है। Putrda ekadashi, अब बात को समझिए कि ये Putrda ekadashi क्यों है। लोग इस एकादशी का नाम पढ़कर सुनकर कुतर्क करते हैं कि हमारे पास संतान है, हम क्यों व्रत करें Putrda ekadashi का। या तो बोलते हैं कि हमें थोड़े ना पुत्र की आवश्यकता है कि हम इस व्रत को करें, हमें एकादशी को क्यों करें। तो यदि आप इस एकादशी का व्रत कथा पढ़ेंगे और समझेंगे तो आपको पता चलेगा कि एकादशी के प्रसंग में है कि इसमें राजा के पूर्व कर्मों के कारण इसको पुत्र सुख नहीं मिला, इसलिए ऋषि ने बताया कि ये व्रत करो तो इससे आपका पुत्र होगा। तो एकादशी पुत्र के लिए नहीं है, हमारे पूर्व संचित कर्मों को नष्ट करने के लिए है। तो इस एकादशी को हम सभी यत्न पूर्वक व्रत उपवास जरूर करें, क्योंकि ये हमारे पूर्व के संचित कर्मों को नष्ट करने का सामर्थ्य रखती है। हम सभी के पास कोई ना कोई पूर्व संचित कर्म, दूषित कर्म होता ही है, जो इस एकादशी के प्रभाव से सहज में ही नष्ट हो जाएगा। एकादशी शुरू होगी 15 अगस्त को सुबह दस बजकर छब्बीस मिनट से। तो चावल आपको 15 तारीख को नहीं खाना है, व्रत उपवास आपको 16 तारीख को करना है। अगले दिन व्रत उपवास खुलेगा यानी 17 तारीख को। तो व्रत खोलने का समय है सूर्योदय से लेकर सुबह आठ बज के पाँच मिनट के बीच। इस बीच में आप कभी भी व्रत खोल सकते हैं। और व्रत कैसे खोला जाता है इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा। विष्णु सहस्त्र नाम का एकादशी के दिन जरूर पाठ करना चाहिए, कर नहीं सकते हैं तो सुनना चाहिए। इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और एकादशी व्रत कथा आपको जरूर सुननी चाहिए। 15 तारीख को भी सुन सकते हैं, 16 तारीख को भी सुन सकते हैं। इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। इस दिन दूसरा योग है लक्ष्मी प्राप्ति का, जिसको varad lakshmi vrat भी कहते हैं। ये केवल सावन के महीने में आता है। सावन के शुक्ल पक्ष के आखिरी शुक्रवार को मनाया जाता है। इसमें लक्ष्मी जी की साधना की जाती है और वैसे ही ये फलदायी मानी जाती है जैसे हम दीपावली में लक्ष्मी जी की साधना करते हैं, ऐसे ही फलदायक है ये varad lakshmi vrat. एकादशी के साथ साथ लक्ष्मी जी का पूजन कितना सुंदर संयोग है। एकादशी नारायण का दिन है और varad lakshmi vrat माँ लक्ष्मी का दिन, यानी ये दोनों योग एक ही दिन है, यानी लक्ष्मी नारायण का योग है। अद्भुत संयोग है, तो मौका मत चूकना। ये पूजन शाम को सूर्यास्त के समय करना है लक्ष्मी जी का। अपने घर में दीपक जला लेना दरवाजे पर और लक्ष्मी जी का खूब विधि विधान से पूजन करना। varad lakshmi पूजन की पूरी विधि मैं YouTube पर अपलोड कर दूंगा, जिसको आप देखकर सहज में कर सकते हैं। वीडियो आपको एक दो दिन में अपने इसी चैनल पर मिल जाएगा। उसमें सामग्री का भी बताया जाएगा ताकि आप पहले से तैयारी कर लें और 16 तारीख को सहज में पूजन कर लें। इस varad lakshmi vrat में खास करके एक कलावा बांधा जाता है जो उसके अंदर अभिमंत्रित करके लक्ष्मी जी के पूजन के बीच में ही पहना जाता है, वो भी उस पूजन की विधि में ही इंक्लूड होगा। आप लोगों पूजन देखकर कर लेना, आपको कुल 20 से 25 मिनट ही लगेगा पूजन में, तो आप जरूर करना। शाम को करना है, कई लोग ऑफिस से आते हैं तो वे लोग रात को भी कर सकते हैं। तीसरा बहुत बड़ा योग है इस दिन विष्णुपदी संक्रांति का। ये योग शुरू होगा दोपहर के बारह बज के इकतीस मिनट से और रहेगा सूर्यास्त तक। शास्त्र कहते हैं कि लक्षम विष्णुपदी फलम, यानी विष्णुपदी संक्रांति को किए गए दान, मंत्र जाप, इनका फल लाख गुना होता है। स्कंद पुराण के नागर खंड के अनुसार संक्रांति के दिन स्नान, दान, तप, श्राद्ध, होम आदि का महाफल कहा गया है। संक्रांतो यानी दत्तानि हव्य कव्यानि दातृभिः तानि नित्यम ददाते अर्कः पुनर्जन्मनि जन्मनि। इसका अर्थ होता है कि संक्रांति आदि के अवसरों में हव्य कव्य आदि जो कुछ भी दिया जाता है, सूर्य भगवान उसे जन्म जन्मांतर हमें प्रदान करते रहते हैं। देखिए कैसा बैंक बैलेंस बनाने का समय है। इसका सहज में हम इसको समझें तो ये है कि हम इस काल में, यानी संक्रांति का जो काल है, जो बारह बजकर इकतीस मिनट से सूर्यास्त तक, यानी ये जो काल है, इसके अंदर हम जो भी पुण्य कर्म करेंगे, किसी को दान करेंगे या जप करेंगे, विशेष करके इसमें दान की महिमा बहुत अधिक है, तो ये हमें सूर्य भगवान जन्मों जन्मांतरों तक प्रदान करते रहते हैं। ये संक्रांति में दान की ऐसी अद्भुत महिमा है। तो दान हमें क्या करना चाहिए? जिसको भी जो आवश्यकता हो, जरूरतमंद को धर्म अनुसार आप दान करें उसे। यदि आपके पास कुछ भी नहीं हो, आपके पास इतना सामर्थ्य नहीं हो कि आप किसी को दान कर सकें, तो कम से कम आप चींटियों को भी आटा और शक्कर डाल सकते हैं, भुना हुआ आटा डालें। दीपिका आदि अन्य ग्रंथों में और धर्म सिंधु आदि ग्रंथों में लिखा है कि सूर्य के संक्रमण काल में जो मनुष्य स्नान, यानी सूर्योदय से पहले जो स्नान नहीं करता, वह सात जन्मों तक रोगी, निर्धन तथा दुख भोगता रहता है। तो 16 तारीख आप डेट याद रखना, सूर्योदय के पहले स्नान कर लेना या तो सूर्योदय होते होते स्नान कर लेना, लेकिन जरूर करना। ये धर्म सिंधु ग्रंथ, दीपिका आदि ग्रंथ में वर्णन है इसका। तो फिर से मैं बता दूं कि संक्रांति में दान खूब कीजिए, खूब सत्कर्म कीजिए, खूब भगवान का नाम लीजिए और अपना बैंक बैलेंस बनाइए, जो आपके साथ इस लोक में तो काम करेगा ही, परलोक में भी काम करेगा। तो ये तीन महायोगों का संगम है 16 अगस्त को। वीडियो फिर से सुन लीजिएगा यदि आवश्यकता हो, पूरा ठीक से समझने के लिए, और इस तिथि को याद रखिएगा। सभी को शेयर भी कर दीजिए और डिस्क्रिप्शन भी चेक कर लीजिए। हरे कृष्ण।
हरे कृष्ण।